फ्रेंड्स, हम जानते ही हैं कि सभी ज्योतिष भविष्यवाणियाँ जो होती हैं वो नौ ग्रह, बारह राशियाँ और सत्ताईस नक्षत्रों पर आधारित होती हैं और जो भी ज्योतिषीय गणना होती है वो उन्हीं के आधार पर की जाती है। हम जानते हैं कि राशियाँ स्थिर होती हैं, नक्षत्र स्थिर होते हैं, प्लैनेट्स मूव करते हैं। तो प्लैनेट्स जो हैं समय समय पे अपनी राशियाँ चेंज करते हैं। जैसे शनि जो है वो ढाई साल में अपनी राशि चेंज करता है, गुरु जो है वो लगभग एक साल में अपनी राशि चेंज करता है, राहु केतु जो है अठारह महीने में अपनी राशि चेंज करते हैं। इसी तरह से जो और भी ग्रह हैं वो भी अपनी राशियाँ चेंज करते रहते हैं। सबसे तेज़ी से जो राशि चेंज करता है वो होता है चंद्र, जो सवा दो दिन में अपनी राशि चेंज कर लेता है। लेकिन कभी-कभी ही ऐसा होता है, बहुत ही रेयर ऐसा होता है कि एक महीने के अंदर सभी ग्रह अपनी राशि चेंज करें। और जब इस तरह का जो रेयर कॉम्बिनेशन होता है, दुर्लभ कॉम्बिनेशन होता है, तो इसका वर्ल्ड पे, मनुष्य पे, प्रकृति पे अपना विशेष असर भी होता है। और यही कारण है कि अप्रैल माह में जो जो बहुत बड़ा दुर्लभ परिवर्तन होने जा रहा है, सभी नौ के नौ ग्रह अपनी राशियाँ चेंज कर रहे हैं, तो ये भी एक दुर्लभ घटना मानी जा रही है और उसका प्रकृति पे, वर्ल्ड पे, लोगों पे विशेष प्रभाव देखने को मिलेगा। मंगल जो है अपनी राशि चेंज कर चुके हैं ऑलरेडी, और जो राहु केतु है वो भी कर चुके हैं, बृहस्पति भी कर चुके हैं, और शुक्र जो है वो सत्ताईस को करेंगे, और सबसे बड़ा परिवर्तन होगा जो शनिदेव करेंगे उनतीस अप्रैल को। तो इन सब परिवर्तनों के साथ ही विश्व भूगोल पे व्यापक असर देखने को मिलेगा, जनता पे व्यापक असर देखने को मिलेगा। नौ ग्रहों के राशि परिवर्तन के साथ ही एक और विशेष घटना होने जा रही है, वो है सूर्य ग्रहण। नौ अप्रैल माह में नौ ग्रह राशि चेंज करेंगे, साथ में सूर्य ग्रहण का होना काफ़ी नकारात्मक संकेत भी दे रहा है। सूर्य ग्रहण वाले दिन देखिए, सूर्य ग्रहण जब होगा तो यहाँ पे चंद्र, सूर्य और राहु मेष राशि में, जो कि राज दरबार की राशि होती है, <clears throat> सेंट्रल गवर्नमेंट की राशि होती है, तो उसमें ग्रहण पड़ेगा। तो ये सभी देश की जो सरकार है, सत्ता है, जो शीर्ष स्तर के नेता होते हैं, उन पे विशेष प्रभाव पड़ेगा। इसके साथ ही जब मंगल, जब सूर्य जो है वृष राशि में आएगा, मंगल मीन राशि में आएगा, उस समय उस समय बहुत ही बड़ी बहुत बड़ा भयंकर अग्निकांड, एटम बम जैसा अग्निकांड होने की संभावना बनती है। इसके साथ ही जब ये ग्रहण लग रहा है उस स्थिति में भी जो किसी शीर्ष स्तर के नेता हैं उनके जीवन पे संकट की संभावना दिखती है। और उसके साथ ही ये जो नाइन 9 प्लैनेट्स हैं जो राशि परिवर्तन करेंगे और सूर्य ग्रहण पड़ेगा, इसका असर बहुत ज़्यादा व्यापक होने वाला है। अभी आप देखें Russia Ukraine War चल रहा है, इसराइल में भी टेंशन चल रहा है और भी कई देशों में किसी में आर्थिक टेंशन है, किसी में युद्ध, गृह युद्ध की स्थिति है, कहीं पे तख्ता पलट हो रहा है। तो ये भी सभी घटनाएँ जो है इंटर रिलेटेड है। ये सभी घटनाएँ जो है आकाश मंडल में जो घटनाएँ हो रही हैं उसी के प्रभाव से हो रही हैं। तो Russia Ukraine War को काफ़ी 2 महीने होने का समय आ गया है और सभी लोग पूछे कि ये कब ख़त्म होगा, तो ये ख़त्म होगा जब किसी शीर्ष स्तर के नेता पे जीवन का संकट आएगा, उसी के साथ ही Russia Ukraine War के ख़त्म होने की पूरी संभावना है। यहाँ पे जो जो परिवर्तन होने वाले हैं, जो सूर्य ग्रहण होता है उसका प्रभाव एक विशेष जो प्रभाव होता है एक महीने पहले एक महीने बाद तक रहता है। तो इसका जो प्रभाव पड़ेगा उसके सूर्य ग्रहण का प्रभाव जो 9 प्लैनेट्स जो अपनी राशि परिवर्तन कर रहे हैं और जो मैंने बताया जो योग बनने वाले हैं, सूर्य जब वृषभ राशि में आएगा, राहु मेष राशि में होगा, मंगल मीन राशि में होगा, शनि की दृष्टि होगी राहु पे, तो यहाँ पे जो है आगे जाके क्या क्या संभावना है विद इन 6 मंथ, तो life threat to a big political leader. तो यहाँ पे जो ये जो सूर्य ग्रहण का प्रभाव ज़्यादा होगा, जहाँ पे दिखाई देगा, जहाँ पे प्रभाव ज़्यादा होगा वहाँ पे घटनाएं ज़्यादा ज़्यादा फील की जाएंगी। Russia Ukraine War भी अब ख़त्म होने को है। इसके साथ ही चाइल्ड रिलेटेड डिसीज़ या आँखों की कोई डिसीज़ जो होती है, जो सूर्य होता है संतान का कारक भी होता है, आँखों का कारक भी होता है, यहाँ पे जो भय है, राहु जो है वो इल्यूजन भय क्रिएट करता है। तो यहाँ पे जो है वार वार का भय होगा, कीमतें बढ़ जाने का या या चीज़ें नहीं मिलने का, मतलब कुछ इस तरह का भय लोगों में रहेगा, किसी किसी एपिडेमिक के, किसी बीमारी के, मतलब लोगों में भय की भय व्याप्त रहेगा। और अर्थक्वेक, कोई भूकंप या बहुत बड़ी इस तरह की कोई घटना, नेचुरल कैलामिटीज़ भी होने वाली है। परमाणु बम जैसा कोई भयंकर अग्निकांड होने की पूरी संभावना बनती है। तो फ्रेंड्स, ये था 9 प्लैनेट्स और जो सूर्य ग्रहण होने वाला है उससे संबंधित प्रेडिक्शंस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.